Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग, आप सभी लोगों की पढ़ाई no doubt बहुत अच्छी चल रही होगी Students, आप सभी लोग को पता है कि हम लोग 11th क्लास में जिस टॉपिक को लास्ट वीडियो से स्टार्ड किया था, उसका नाम था Quantum संख्याएं, Quantum संख्याएं क्या होती हैं, Quantum संख्याएं कितने प्रकार की होती हैं, ये मैंने आपको उस पिछले वीडियो में बता दिया था और उस वीडियो में मैंने आपको क्वांटम संख्याएं कितने प्रकार की होती हैं के बाद बताये था कि क्वांटम संख्याएं चार प्रकार की होती हैं नमबर एक मुख्य क्वांटम संख्या जिसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में कवर कर लिया था आज के टॉपिक में हम सबी लोग दूसरी quantum संख्या पर बात करने जा रहे हैं दूसरी quantum संख्या जिसको हम बोलते हैं दिगंशी quantum संख्या दिगंशी quantum संख्या या जिसको हम बोलते हैं एजिमूथल quantum number यह most important है बहुत पूछी जाती है अलग से short note आता है कि दिगंशी quantum संख्या क्या होती है तो देखो आप याद रखिएगा वह quantum संख्या जो हमें electron के उपकोश की जानकारी प्रदान करती है दिगंशी quantum संख्या क्यालाती है दिगंशी quantum संख्या क्यालाती है इसकी खोज तो सोमर फिल्ड ने करी थी इसे एल से प्रदर्शित करते हैं यह है या ऐसे लगोगे ल का मान मुख्या क्वांटम संख्या ब्रेकेट में N पर निर्भर करता है निर्भर करता है N के किसी मान के लिए किसी मान के लिए L का मान 0 से N माइनस 1 तक होता है ठीक है यह है हमारी डिफिनिशन इसको आपको word to word याद करना पड़ेगा अब देखो मैं आपको इस डिफिनिशन को बहुत आसानी से समझा रहा हूँ बहुत ध्यान से याद करिएगा देखो हमने आपको क्या बताया था कि किसी भी व्यक्ति का जो address है उसको बताने के लिए पहले देश का नाम पता होना चाहिए फिर हमें प्रदेश का नाम पता होना चाहिए तब जाकर के हमें जिले का नाम पता होना चाहिए और तब जाकर के फिर हमें गली मुहला या गाओं का नाम बताया जाना चाहिए तो जाकर के उस व्यक्ति का address complete हो जाता है समझाने के लिए मैंने ऐसा लिया था अब देखो देश का नाम मतब कक्षा के बारे में जो quantum संख्या बताती है उसको बोलते हैं मुख्य quantum संख्या principle quantum number इसको हम एन से प्रदशत करते हैं इसके बारे में आप पिछले वीडियो में पढ़ चुके हो अब प्रदेश प्रदेश का मतलब है उपकोश इसको हम कक्षा की जगए कोश भी कह सकते हैं कक्षा कहें या फिर कोश कहें एक ही चीज़ है इसके और भी नाम है मैंने आपको पिछले वीडियो में बताए है कक्षा, कोश, मुख्य, उर्जा इस्तर, शेल, और्बिट ये सब इसके नाम है तो कक्षा के बारे में जो बताती है कोश के बारे में जो बताती है वो है मुख्य quantum संख्या डीटेल आप पिछले वीडियो में देख चुके हो कक्षा के बाद, अब बाद आती है उपकषा की या कहें तो उपकोश की या सब शेल की तो सब शेल की बारे में उपकोश की बारे में जो quantum संख्या हमें बताती है उसे हम बोलते हैं दिगंशी quantum संख्या अब इसके आगे इसे L से प्रदर्शित करते हैं और इसका N, ये N के मान पर निर्भा करता है देखो, N से सुरुवात करी थी न तो जो L का मान है जो L का मान है, वो किस पर निर्भा करेगा? N का मान अगली जो quantum संख्या पढ़ेंगे वो किस पर निर्भा करेगी? L पर समझे में आरा ना? तो हम इसमें के लिखा है कि इसे L से प्रदर्शित करते हैं और जो L का मान होता है वो N के मान पर निर्भा करता है और N का अगर कोई मान दिया है हमें नहीं पता कितना है तो L बराबर कितना होगा? 0 से लेकर N माइनस 1 तक ठीक है? एक उधारण भी आप यहां से लेख सकते हो उधारण में हमने लिखा यदि यदि N बराबर 4 है तो L बराबर 0 से 4 माइनस 1 तक अर्थात L बराबर 0, 1, 2, 3 होगा ठीक है? अब बताओ N बराबर 4 का मतलब क्या होता है? कोश संख्या कितनी है? 4 मतलब चौथा कोश है और L बराबर 0, 1, 2, 3 है इसका मतलब 4 मान है इसका मतलब उपकोश कितने है? उपकोश की संख्या कितनी है? उपकोष के शंक्या कितरी है चार मतलब अगर हम इसको समप करें तो क्या बोलेंगे कि चतुर्थ कोष में चौथे कोष में चार उपकोष उपस्तित होते हैं ठीक आपको पता है ना कि कोष का नर्माड उपकोष से हुआ है तो चौथे कोश का निर्माड चार कोश से हुआ है थोड़े देख लिए सोचो यदि हम n बराबर यदि n बराबर तीन ले लें तो l बराबर कितना हो जाएगा तो आप बोलो कि 0 से 3-1 तक मतलब 0 से लेकर 2 तक तो 0 से 2 के बीच में क्या आएगा 0 आएगा 1 आएगा और 2 आएगा इसका मतलब टोटल मान कितने है 3 मान है तो इसका मतलब यह हुआ कि जो तीसरा कोश है n बराबर 3 मतलब जो तीसरा कोश है वो कितने उपकोश से मिलके बना है 4 कोश 4 उपकोश से मिलके बना है 3 कोश तीन उपकोश से मिलके बना है इसी तरह से निकालिएगा आप दूसरा कोश दो उपकोश से मिलके बना होगा और पहला कोश एक उपकोश से मिलके बना होगा अब उपकोश के नाम कौन से होते हैं ये याद रखिए S, P, D और F ये उपकोश होते हैं अगर L बराबर 0 है, L बराबर कितना है, यहां लिख देरहों मैं, यदि L बराबर 0 है, it implies S of कोष, उसका मतलब क्या होगा, S of कोष, L बराबर 1 है, तो इसका मतलब क्या होगा, P of कोष, L बराबर अगर 2 है तो इसका मतलब क्या होगा D उपकोश और इसी तरह से यदि L बराबर 3 है तो इसका मतलब F उपकोश जनरली देखा जाता है कि S, P, D और F उपकोश में हमारा काम चल जाता है आगे F के बाद G, H, I ये उपकोश हो सकते हैं बट हमारे पास जितने भी element मौजूद हैं उन सभी में कुल 4 तरह के उपकोश देखे राते हैं इसलिए हम F उपकोश तक की बात करते हैं आगे कभी कोई element खो जा गया जिसमें और उपकोश की भी आवशकता पड़ी तो फर आगे F के आगे भी possibility होगी वो बात की चीज़ है अभी हमने केबल इतनी सी चीज़ देखी कि quantum संख्या क्या होती है तो आपने कहा वे संख्या हैं जो electron की स्थिती और उर्जा की जानकारी देती हैं उन्हें हम बोलते हैं quantum संख्या उसके बाद हमने सीखा quantum संख्या हैं कितने प्रकार की होती हैं आपने आंसर दिया चार प्रकार की होती है नेक्स question सीखा quantum संख्या हैं कौन-कौन सी होती हैं आपने का मुक्य quantum संख्या, दिगंची quantum संख्या, चुमक्य क्वांटम संख्या और चक्रन quantum संख्या हमने पूचा मुख्य क्वांटम संख्या क्या है आपने बहुत बता दिया कि वह क्वांटम संख्या जो हमें इलेक्ट्रोन के कोश की जानकारी देती है अर्थात इलेक्ट्रोन किस कोश में उपस्तित है इसके बारे में यदि बताती है तो इसको हम क्या बोलते हैं मुख्य क् भी मिलती है जैसे पर्मानू कोश के आकार के बारे में, उसकी तरिज्या के बारे में, उसको में एलेक्टरॉन जो चक्कर लगा रहा है, उसकी एनरजी के बारे में मैंने आपको एसको डेटेल में वीडियो में कबर खड़ दिया था. आज हमारा जिस टॉपिक पर discussion है वो है दिगंशी quantum संख्या या जिसको बोलते हैं एजी मुथल quantum number तो I think आपको उसकी परिभाशा याद हो गई होगी वे quantum संख्या हैं जो हमें electron के उपकोश की जानकारी देती हैं उसे हम बोलते हैं दिगंशी quantum संख्या इसे हम L से प्रदश्र करते हैं और L कमान N के मान पर नर्वर करता है यदि N कमान कुछ दिया हो तो L बराबर 0 से लेकर N-1 तक होगा और उधारने के लिए N बराबर 4 है तो L बराबर 0 1 2 3 होगा N बराबर 3 है तो L बराबर 0 1 2 होगा उसके बाद L बराबर 2 होगा तो निकालिएगा n बराबर 2 होगा तो l बराबर कितना हो जाएगा 0,1 हो जाएगा और n बराबर 1 है तो l बराबर केवल हो जाएगा 0 यह 0 का मतलब होता है s of coach अगर l command 0 निकल के आ रहा है तो इसका मतलब s of coach p 1 निकल के आ रहा है तो इसका मतलब p of coach बराबर दो निकल के आ रहा है तो इसका मदब डी कोश ये तो हो गई समरी जो आपको बत और content के लिखनी पड़ती है तो आपने इसको लिख दिया अब देखो मैं इसी को थोड़ा परिवाशा लिख दी अब हम इसमें देख रहे हैं कि दिगंची कौंटम संख्या पढ़ने के बाद हमें कौन-कौन सी नई जानकारिया मिलती हैं तो याद रखेगा यह कौंटम संख्या हमें बताती है कि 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 कोश में कौन-कौन से उपकोश उपस्थित है ठीक है पहली जानकारी हमें देती है यह अब कहोगे इसका क्या मतलब मैं भी बता रहा हूँ दूसरी जानकारी इससे मिलती है कि यह कौन-कौन-कौन संख्या हमें बताती है कि उपकोश की आकरती कैसी है उसके बाद यह कौन-कौन संख्या हमें बताती है कि कक्षक कौनिय संख्या इसका नाम होता है और्बेटल, एंगुलर, मोमिंटम, कामान कितना होता है कितना होता है यह कौन्टम संख्या हमें बताती है कि कि उपकोश की उर्जा अधिक है और किस उपकोश की उर्जा किस उपकोश की उर्जा कम है और यह मैं बताती है कि किसी उपकोश में अधिक्तम इलेक्ट्रोन की संख्या कितनी होगी ठीक है ध्यान से समझेगा यह पांचों चीजे हमें दिगंची कौन्टम संख्या से पता चलती है अब एक एक पॉइंट को मैं डीटेल में ले रहा हूँ देखो यहां पे देखो यह है मेरा पहला पॉइंट कि कौन्टम संख्या हमें यह बताती है कि कोश में कितने उपकोश है, तो देखो, कोश को कौन बताता है, आप बोलोगे कोश को बताते हैं, मुख्य क्वांटम संख्या N, N बराबर 1 है, इसका मतलब पहला कोश है, N बराबर 2 है, इसका मतलब दूसरा कोश है, N बराबर 3 है, तीसरा कोश है, N बराबर 4 ह तो 5 वा कोश है, तो कोश के बारे में हमें जानकारी कौन देता है, मुख के quantum संख्या, चलो ठीक है यह तुम्हें पता है, अब बताओ, इस कोश में उपकोश कितने होंगे, इस कोश में उपकोश कितने होंगे, इसकी जानकारी कौन देगा, L, अब बताओ, L बराबर कितना हो होगे अब बोलोगे कि वहले एक ही मान होगा 0 अब बताओ यदि n बराबर 2 है तो l बराबर क्या होगा 0 से 2-1 इसका मतलब 0 & 1 2 मान होगे n बराबर 3 है तो l बराबर कितना होगा 0 से 3-1 it means 0 भी होगा 1 भी होगा 2 भी होगा चार है तो l बराबर क्या होगा 0 से 4-1 that is 0 होगा 1 होगा 2 होगा और 3 होगा इसी तरह से l बराबर 0 से 5-1 इसका मतलब 0 1 2 3 4 यह सब होंगे मान इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब देखो मैं अभी भी बता चुका हूँ उपकोश के नाम क्या होंगे उपकोश के नाम क्या होंगे तो आप कहोगे l बराबर अगर 0 है तो उपकोश का नाम होगा s l बराबर 0 और 1 है तो इसका मतलब उसमें 2 उपकोश है s है और p है तीसरे कोश में 3 उपकोश है s, p, d और d अब g का उपयोग नहीं करते हैं वो बात की चीज़ है तो आपसे कभी-कभी ऐसा कॉशन पूछता है कि देखो 1s, 2s, 3d और 4g, 3f, चार मैंने विकल्प ले लिए, पहला विकल्प, दूसरा विकल्प, तीसरा विकल्प, चौथा विकल्प, आपसे कॉशन पूछ रहा है कि निम्न लिखित उपकोशों में कौन सा उपकोश संभव नहीं है, अब आप बताओ, ये 1 मतलब है पहला कोश, 1 का मतलब है पहला कोश, पहले कोश में देखो as possible है, ठीक है, ये 2 मतलब है दूसरा कोश, दूसरे में भी as possible है, देखो as होता है, मतलब ये भी possible है, ये तीसरा कोश है, तीसरे कोश में S भी होता है P भी होता है, D भी होता है तो इसका मतलब 3D भी है, possible होगा अब बताओ 3F, बताओ इसका मतलब यह हुआ कि तीसरे कोश में क्या F है, आप खुद देखो, यह हमारे पास तीसरा कोश है, तीसरे कोश में S तो होता है, P तो होता है, D तो होता है मगर F नहीं होता है, इसका मतलब 3F possible नहीं है, तो आप से इस तरह के question खुब सारे पूछे जाते हैं मैं आपको कुछ question लिख दे रहा हूँ, आप केवल ये बताईएगा कि कौन से उपकोष possible नहीं है आप हमें ये बताईएगा, कौन से उपकोष possible नहीं है, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ पहले लिखा हमने 2D 3P 4F 6G 5F 7 G, ये मैंने कुछ उपकोष के नाम लिखे हैं, आप हमें केवल ये बताईएगा कि कौन सा उपकोष possible है और कौन सा उपकोष possible नहीं है, तो आपने देख लिया ना, कि किसी कोष में कौन से उपकोष होते हैं इसकी जानकारी हमें किस से मिल जाती है L के मान से मिल जाती है तो देखो हमारा पहला point तो clear हो गया कि यह quantum संक्या हमें बताती है कि किस कोष में कौन-कौन से उपकोष उपस्तत होते हैं clear है, यह question आपको करना है, comment section में इसका answer देना है अब इसके बाद देखिए, दूसरा part को अगर हम देखें तो उसमें लिखा हुआ है कि यह quantum संक्या हमें बताती है कि उपकोष की आकरती कैसी होगी इसको देखो आप याद कर लेना यह मैं बोर्ड पर लिख दे रहा हूँ आकरतियां आपको पहले बता चुका हूँ में कि किस उपकोष की आकरती कैसी होती है यह मैं आपको बता चुका हूँ बस यहाँ पर केवल आपको learn करना है यहां लिखिएगा उपकोश उससे पहले लिखिएगा एसा लिखिए पहले लिखिए दिगंची quantum संख्या एजी मुथल quantum number कामान यहां लिखिएगा उपकोश और उसके आग लिख दीजिएगा आकरती ठीक है आप देखो अगर दिगंची quantum संख्या L बराबर 0 है तो इसका मदब उपकोष कौन सा है S और S की आकरती कैसी होती है गोलाकार आप बताओ next क्या होगा यदि L बराबर 1 हो तो इसका मदब उपकोष कौन सा है P और P की आकरती कैसी होती है डंबलाकार या डंबल के आकर की ठीक है डंबल मतना इस तरह का होता है ठीक है डंबलाकार अगर L बराबर 2 है तो उपकोष कौन सा होगा D इसकी आकरती कैसी होगी दूई डंबला का डबल डंबल शेप की होगी डबल डंबल शेप का मतलब देखो ये एक डंबल है ये एक और डंबल है इस तरह की आकरती कुछ होगी इसको हम बोलते हैं दूई डंबला का और L बराबर यदि तीन है तो ये होगी F और F की आकरती कैसी होती है जटिल होती है इसको हम पेपर पर डिजाइन नहीं कर पाते हैं ये मैं आपको डीटेल में बता चुका हूँ पहले तो इस तरह से हमने देखा कि यदि आपको L का मान दिया हो तो हम आकरती पूछ सकते हैं हम आपसे question reverse करके पूछता है कि यदि L बराबर 3 है तो उस से प्रदर्शत होने वाले उपकोश की आकरती कैसी होगी तो वहाँ आप confuse नहों उसको आप ध्यान रखिएगा कि L बराबर 0S को बताता है L बराबर 1P को बताता है L बराबर 2D को बताता है L बराबर 3F को बताता है कुछ लोग कहेंगे अगर G होता तो अब जब F की आकरती जटल है तो उसके नीचे जो भी होंगे उपकोश वैसे तो पाए ही नहीं जाएंगे जो हमारे पास at present element मौजूद है उनमें SPDF से काम चल जाने वाला है बट अगर कभी कोई ऐसा element मिला तब उसके आकरती के बारे में बाद में बात होगी बाद में researches होगी बट अभी आप अगर F के आगे की बात करते है तो उन सभी के आकरती कैसी हो जाएगी जटल हो जाएगी तो देखो हमने ये दो point सीख लिए कि पहला point तो ये बताता है कि किस कोश में कौन-कौन से उपकोश है दूसरा ये बताता है कि किस उपकोश की आकरती कैसी है अब तीसरा point है जो most important है ये बहुत पूछा जाता है कि धिकन्ची quantum संख्या हमें कक्षक कोडिय समवेग या जिसको हम बोलते हैं और्विटल अंगुलर मोमिन्टम के बारे में बताती है देखो और्विटल अंगुलर मोमिन्टम कैसे निकालते हैं इसके लिए सूत्रियाद रखिए कक्षक कोडिय समवेग most important है ध्यान से समझेगा जिसको बोलते हैं और्विटल अंगुलर मोमिन्टम ठीक है कक्षक कोडिय समवेग का मान कितना होता है उसके लिए आप फॉर्मला यात रख लीजेगा ससूत होता है ह बटे टू पाई अंडरूट एल एल प्लस वन ये बहुत important है कभी कभी लोग ह बटे टू पाई को एक नए तरीके से represent करते है ह बटे टू पाई लिखो ये तो बहुत अच्छी बात है कभी कभी कुछ लोग उसको ह कट लिखते या कभी कभी लोग उसको ह बार लिखते एक ही चीज़ है ह बार बार का मतलब उपर एक लाइन ह कट इन दोनों का ही मतलब कितना होता है ह बटे टू पाई तो कक्षिय कौण ये समवेक के सूत्र को हम इस तरह लिख सकते है ह कट अंडरूट एल एल प्लस वन ठीक है कर लोग इसे या फ़र कभी कभी इसी सूत्र को कैसे लिख देते है ह बार अंडरूट एल एल प्लस वन जहां एल क्या है तो आप बोलोगे एल है दिगंशी क्वांटम संख्या अब देखो इससे कॉशन इंपोर्टन क्यों है इससे कॉशन किस तरीके से पूछे जाता है इसको आप ऐसे देखो आप से पेपर में कॉशन आता है कि एस उपकोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन का कक्षक कोड़िय समदेग कितना होता है ये कॉशन आता है बहुत पूछर आता है ये कॉशन ये एक कॉशन है एस उपकोश के लिए कक्षक कोड़िय समदेग कमान कितना होगा ऐसा ही कॉशन बनेगा पी उपकोश के लिए कितना होगा फिर कॉशन बनेगा डी उपकोश के लिए कितना होगा फिर नेक्स बनेगा एफ उपकोश के लिए कितना होगा क्या कितना होगा orbital angular momentum कितना होगा तो आप बताओ s उपकोष के लिए s उपकोष के लिए आपको पता है न l वराबक होता है 0 ठीक है तो आप लिखोगे अतहा कक्षक कोड़िय संबेग कितना हो जाएगा तो आप बोलोगे h बटे 2π under root 0 plus 0 plus 1 सबको solve करोगे तो कितना आजाएगा 0 मतलब s उपकोष के लिए कक्षक कोड़िय संबेग का मान कितना होता है 0 होता है p उपकोष के लिए कितना होगा तो l बराबर कितना होता है p उपकोष के लिए 1 तो कितना मान हो जाएगा h बटे 2π under root 1 bracket में 1 plus 1 तो इसको solve करोगे तो कितना हो जाएगा under root 2 h बटे 2π ये root 2 time cancel हो जाएगा तो final answer क्या हो जाएगा h बटे root 2π ये मारा answer हो जाएगा h उपकोष के लिए 0 होता है p उपकोष के लिए कितना होता है h upon root 2π डी उपकोष के लिए l बाराबर कितना रख दोगे 2 रखोगे solve करोगे कितना हो जाएगा h बटे 2π under root 2 2 plus 1 तो कितना हो जाएगा root 6 हो जाएगा इसको कितना करोगे h ऐसा करो root 6 h upon 2π ठीक है इसको और solve कर सकते हो अब चाहो तो h plank नहीं अतांक होता है ठीक है इसके बाद f of kosh में l बराबर कितना रखोगे 3 रखोगे और जब 3 रखोगे तो कितना हो जाएगा h बटे 2π under root 3 3 plus 1 तो कितना हो जाएगा 12 12 को लिख सकते है 4 into 3 लिख सकते है h बटे 2π ये 4 का root 2 आएगा 2 से 2 cancel हो जाएगा and finally answer कितना हो जाएगा root 3 h upon pi ये बिकल्प में दिये रहते हैं आपसे पूछा रहता है f of kosh के लिए कक्षक कोण यह संबेग कितना होता है answer दिया होता है root 3 h upon pi p of kosh के लिए कक्षक कोण यह संवेग कितना होता है H upon root 2 pi तो इस तरह से आप कक्षक कोण यह संवेग निकाल लोगे यह बहुत important है बहुत बार पूछा जाता है और कई सारे competitive examination में यह पूछा जाता है फिर चाहे वो NEED का exam हो या फिर किसी भी engineering exam या फिर कोई भी college का entrance exam हो यह सब question बहुत important है बहुत पूछे आते हैं तो आपने तीन चीज़ें देखी कि जो दिगंशी quantum संक्या है वो हमें बताती है कोश में कितने कोश है कोश की आकरती कैसी है और कक्षक कोणी संवेग कमान कितना होता है अब हमें चौथा point सीखना है कि जो दिगंशी quantum संक्या होती है वो किस कोश की ऊर्जा अधिक है और किस कोश की ऊर्जा कम है इसके बारे में बताती है इसमें बहुत छोटी सी चीज़ा रखनी है L कमान कम है तो ऊर्जा भी कैसी होगी? कम होगी L कमान जादा है तो ऊर्जा भी कैसी होगी? जादा होगी तो आप बताओ अगर हम आपसे बोले 4S, 4P, 4D, 4F इन चारों में सबसे जादा ऊर्जा किसकी है? 4S, 4P, 4D, 4F जान से समझना? ये 4, 4, 4, 4 लिखा हुआ है इसका मनलब चौथा कोश में S भी है चौथे कोश में P भी है चौथे कोश में D भी है और चौथे कोश में F भी है हम आपसे पूछ रहा है इन चारों में सबसे जादा ऊर्जा किसकी है? तो आप बोलोगे जिसके लिए L जादा उसके लिए उर्जा जादा आप बोलोगे 4f की उससे कम किस की उजाएगी 4d की उससे कम 4b की और उससे भी कम किस की उजाएगी 4s की उजाएगी मतलब कहने का यह हुआ अगर एक ही कक्षा के कई उपकोश हैं अब देखो आप ऐसा मत करना हमने आपसे बोला कि 3D और 4D में किसकी उरजा जादा है 3D और 4D में किसकी उरजा जादा है तो फिर इसमें या ऐसा समझ लो 3D और 4F में उरजा जादा किसकी है तो आपको फिर या ऐसा समझ लो 4S लिख दे रहे हैं अब आपको जादा clear हो जाएगा हमारा question है 3D और 4S में किसकी उर्जा जादा है तो आप बोलोगे D के लिए L कमान तो 2 है और S के लिए तो L कमान 0 है इसका मतलब 3D की उर्जा जादा होनी चाहिए 4S की उर्जा जादा होनी चाहिए कम होनी चाहिए तो ऐसा नहीं होता है इसको निर्धारत कैसे करते हैं यह हम आगे सिखाएंगे इसके लिए रूल जलता है N प्लस L रूल N प्लस L का नियम यह आगे सिखा रहो हूँ बट अभी के लिए आपको सीखना केवल अतना सा है कि किसी कक्षा में कई सारी उपकक्षाएं हैं और उनों कक्षाओं में अगर हमें यह निर्धारत करना हो कि किस उपकोष की उर्जा कम है किस उपकोष की उर्जा जादा है तो हमें केबल किस का मान देखना पड़ेगा एल कमान देखना पड़ेगा, अगर एल कमान जादा है तो अपकोश की उर्जा जादा है, अगर एल कमान कम है तो अपकोश की उर्जा कम है यह question यहां से निकल के आ रहा है गड़ो कैसे, यह मारा हो गया fourth point, कि अपकोश की उर्जा द्यान से समयना है, हमारे पास एक तीसरी कक्षा है, आप बताओ तीसरी कक्षा में कौन कौन सी उपकक्षा होती है, तो आप बोलो कि तीसरी कक्षा में तीन उपकक्षा होती है, S भी होता है, P भी होता है, और D भी होता है, तीसरी का S, तीसरी का P और तीसरी का D, हमने पूछ और D के लिए L बराबर होता है दो, तो सबसे ज़्यादा उर्जा किस की हो जाएगी, 3D की उसके बाद 3P की और उससे कम किस की हो जाएगी, 3S की हो जाएगी, तो इस तरह से एक ही कक्षा की बिभिन उपकक्षाओं में उर्जा का नरधारन हम L के मान से कर सकते हैं, अगर L का म कम है तो उर्जा कम होगी, L का मान जादा है तो उर्जा जादा होगी, अब आखरी है, किसी उपकोश में उपस्थिद अधिक्तम इलेक्ट्रोनों की संख्या, देखो, यह हमारे पास उपकोश S है, यह P है, यह D है और यह F है, आपको पता है, जैसे हमने कहा यह कोश, कोश में, कोश मतलब N, N बरावर 1 मतलब पहला कोश, N बरावर 2 मतलब दूसरा कोश, N बरावर 3 मतलब तीसरा कोश, N बरावर 4 मतलब 14 कोश, ठीक है, अब आब बताओ, हम आपसे बोलें कि पहली कोश में, First shell में, कितने electron होते हैं, तो आप कहते हो, two N square में N कमान कीतना रखदो, one तो इसका मदब पहले कोश में 2 electron होते हैं, दूसरे कोश में 8 electron होते हैं, तीसरे कोश में 18 electron होते हैं, और चौथे कोश में कितने होते हैं, 32 electron होते हैं, कोश में, किसी कोश में अधिकतम electron की संख्या कितनी होती है, तो आप बोलो के 2N square होती है, मदब N का मान अगर हमको दिया हो, तो हम ये बता सकते हैं, कि किसी कोश में कितने electron हो, अधिक्तम हो सकते हैं, उसी तरह से अगर हमें L का मान दिया हो, तो हम ये बता सकते हैं, कि उपकोश में अधिक्तम electron कितने होंगे, कैसे निकालते हैं, उसके लिए formula होता है, 2, 2L plus 1, ठीक है, ये संख्या होती है, अब देख मान रख दिया, तो कितना हो गया, 2 into, 2 into 0 plus 1, solve करोगे तो कितना हो जागा 2, इसका मतलब S of kosh में कितने electron हो सकते हैं, तो आप बोलोगे 2 हो सकते हैं, हमने का P के लिए, P में कितने हो 6, इसका मंदब जो P of coach है, उस P of coach में अधिकतम electron कितने हो जाएंगे, तो आप बोलोगे 6 हो जाएंगे, इसके बाद D में कितने हो जाएंगे, तो आप बोलोगे L का मान 2 रखो दो, तो 2 into 2 into 2 plus 1, तो 2 गुड़ा 2 4 और एक जुड़ेगा 5 और गुड़ा 2 P of coach है, इसमें 3 कक्षक होते हैं, D of coach है, इसमें 5 कक्षक होते हैं, और F of coach में कितने कक्षक होते हैं, 7 कक्षक होते हैं, और हर कक्षक में electron कितने हो सकते हैं, दो दो electron हो सकते हैं बताओ S में कितने electron होंगे दो अधिकतम P में कितने होंगे 6 अधिकतम D में कितने होंगे 10 maximum 10 से कम भी हो सकते हैं बट maximum 10 होंगे और F में कितने हो जाएंगे 14 maximum ठीक है तो इस तरह से हम ये देख सकते हैं कि किसी उपकोश में इलेक्ट्रोनों की अधिक्तम संख्या किस से पता चलती है तो आप बोलोगे L के मान से, L के मान से निकालते कैसे हैं तो सूत्र क्या होता है, 2 इंटू 2L प्लस 1 इस तरीके से हम किसी भी उपकोश में इलेक्ट्रोनों की संख्या निकाल सकते हैं सोचो, एक क्वेशन हम आपको दे रहे हैं कि मान लो हमारे पास कोई एक उपकोश है जिसका नाम है G हमारे पास कोई एक उपकोश है जिसका नाम है G अब आप बताओ कि अगर G उपकोश होता तो उस उपकोश में अधिकतम इलेक्ट्रोनों की संख्या कितनी होती ये आप हमें solve गरके बताईए कमेंट सेक्षिन में इसका answer लिखिए तो इस तरह से हमने देखा कि दिगंची quantum संख्या क्या होती है दिगंची quantum संख्या की 11th level पर शुरूवाती definition कैसे लिखी जाती है और फिर उस शुरूवाती definition के बाद हमें ये पता लगाना था कि इस दिगंची quantum संख्या से हम क्या-क्या जानकारियां जुटा सकते हैं तो ये कुल 5 जानकारियां थी इन 5 जानकारियों को आपने detail में question के माध्गम से करना सीखा उमीद है आप सभी लोगों को ये दिगंची quantum संख्या पूरी तरह से समझ में आ गई होगी अगर अभी भी ये quantum संख्या समझ में नहीं आई है तो आप वीडियो को पिछला वाला पहले देखिए उसके बाद उसके connection में ये दूसरा देखिए तो आपको दोनो quantum संख्या पूरी तरह से समझ में आ जाएंगी अब जब मैं दो quantum संख्या और सिखा लूँगा उसके बाद जब मैं quantum संख्या के सवाल भी करा लूँगा फिर आप किताब के question को करिएगा आपका एक भी question ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर पाओ तो उमीद है आपको यह जाद वीडियो पसंद आया होगा अपने दोस्तों तक इसको शेर कीजिए लाइक कमेंट कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट इसको सब्सक्राइब कर लीजे जिससे आपको notification पुरंत प्राप्त होता रहे उमीद है पसंद आया होगा थेंक यू थेंक यू बेरी मच